रोगन आठ गुजरात राज्जी की पहचान है रोगन का शाप्तिक अर्थ होता है तेल से होने वाली कलाकारी ये कला फारस से लगभग 400 साल पहले भारत आई थी रोगन शब्द भी फारसी भाशा का ही शब्द है रोगन आठ में सिर्फ और सिर्फ अर्णडी यानि की केस्टर ओइल का इस्तेमाल किया जाता है मिट्टी की हांडी में इस थेल को आग पर दो दिन तक पकाया जाता है अरंडी के फसल गुजरात के कच्छ में बहुत आयतन में उगाई जाती है गुजरात के इस इलाके में रोगन कलाके फलने फूलने की एक वज़ा ये भी है यहां के कलाकार इस तेल को स्थानी किसानों से ही प्राप्त क्या करते थे अरंडी का तेल जब पक जाता है तो इसके बाद इसमें चमकीले प्राकृतिक रंगों को मिलाया जाता है और तैयार हुते हैं रोगन कला के लिए रंग कपड़े पर होने वाली इस कलाकारी के लिए कोई तैप पैटन नहीं है कलाकार अपने मन मुताबिक इस कला को शुरू करता है और आगे बढ़ाता है स्थानिय जनजातिय समुदाय में दुलन की शादी के जोड़े पर रोगन आठ कलाकारी ही होती है इस कला का प्रियोग खागरा, ओडनी और बेटशीट के किनारों को सजाने के लिए क्या जाता है वर्तमान में इस कला का प्रियोग दिवार पर भी होने लगा है जिसके कारण इस कला को रोगन काम के नाम से भी काफी लुग प्रियता मिली है कलाकार के दिमाग में छपी हुई कलाकृति को जब वो कपड़े पर उतारता है तो उसके दोनु हाथ एक साथ तालमेल के साथ चलते हैं एक हाथ से वो कला को केरता है तो दूसरे से वो कपड़े के नीचे से उस कला को संभालता है रोगन आर्ट में रंगों को हाथों पर रख कर एक नियत तापमान तक लाया जाता है इसका अर्थ ये हुआ कि कलाकार के हाथ और दिमाग दोनों से ये रोगन आर्ट जन्म लेता है जामीतिय सिध्धान्तों का भी इस कलाकारी में खुब प्रियोग होता है आधी पेंटिंग को बनाने के बाद कलाकार कपड़े को मोड़ देते हैं और इसके बाद वो पेंटिंग कपड़े के बाकी हिस्से पर भी छप जाती है रोगन कला के बारे में बात हो और अब्दुल गफूर खत्री का जिक्र ना हो ऐसा तो संभव ही नहीं है अब्दुल गफूर खत्री वो शक्स हैं जिन्होंने न सिर्फ इस कला को अब तक जीवीत रखा है बलकि वो इसे आगे भी बढ़ा रहे हैं पद्म सम्मान से सम्मानित अब्दुल गफूर खत्री की इस कला कारी के बारे में प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी अपने मासिक कारिक्रम मन के बाद में भी चर्चा कर चुके हैं अब्दुल्गफूर खत्री और उनके परिवार ने रोगन आर्ट में ट्री ओफ लाइफ पेंटिंग की शुरुवात की जो आज विदिशु में भी प्रसिधि पाचुकी है